नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel शिक्षक भर्ती के चैनल Jaiswal Coaching Center पर। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर। दोस्तों आज की क्लास में बात करने वाले हैं sanskrit भाषा की बात करेंगे। आपकी sanskrit भाषा में व्याकरण प्लस पेडागॉजी के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और आज की क्लास में ऐसे प्रश्न हैं जो अधिकतर आपके शिक्षक भर्ती में पूछे जाने वाले प्रश्नों का कलेक्शन है। तो क्लासेज ये इंपॉर्टेंट है, इसकी पिछली क्लासेज देखना चाहते हैं आई बटन पे लिंक आएगा, आप लोग देख सकते हैं। सिलेक्शन पाना है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, सभी प्रश्न अटेंड करें, सभी प्रश्न आपके एग्जाम पैटर्न पर यहाँ पे रहने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न स्क्रीन पर देख लेते हैं क्या दिया गया दोस्तों। पहले हम शिक्षण शास्त्र पेडागॉजी के पंद्रह प्रश्न करेंगे, इसके बाद पंद्रह प्रश्न आपके अपठित और गद्यांश से जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको करेंगे। पहला प्रश्न देख लेते हैं। भाषा शब्द कस्मादतौ समुद्भूत, मतलब तो भाषा धातु जो है दोस्तों, भाषा शब्द जो है किस धातु से बना हुआ है? कस्मात धातु समुद्भूत ही है, किस धातु से बना है? भास धातु से, भास धातु से, भास या भस धातु से, किससे बना हुआ है? सभी लोग कमेंट के द्वारा बता सकते हैं। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा दोस्तों? जो आपका भाषा शब्द है यह भास धातु से बना हुआ है। ठीक है दोस्तों, पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। शिक्षण शब्द कस्माद धातु सदमद्भूत ही है, यानी कि जो शिक्षण शब्द है यह किस धातु से बना हुआ है? सिख धातु से, शिक्ष धातु से, शिक्षण धातु से या ईश धातु से। शिक्षा यानी कि एजुकेशनल से रिलेटेड हो जाता है आपका, ठीक है। तो शिक्षा प्रदान करने की प्रक्रिया शिक्षण कहलाती है। और शिक्षण शब्द का जो धातु है कस्मात धातु, इसका किस धातु हो जाएगा? तो शिक्षण शब्द का आप धातु क्या हो जाएगा? शिक्ष धातु हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। अगला प्रश्न स्क्रीन पर है, सभी लोग कमेंट करेंगे। sanskrit शब्द ये कस्मात धातु निष्पन्न है, यानी sanskrit शब्द में जो है, sanskrit शब्द में कस्मात धातु कौन से धातु का निष्पन्न किया गया, यानी किस धातु से sanskrit में आपका किस धातु से बना हुआ है? शंख धातु से, क्रिय धातु से, सम धातु से, क्रय धातु से। तो sanskrit जब जो शब्द बना हुआ है यह आपके किस धातु से? क्रिय धातु से बना हुआ है। ठीक है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। sanskrit शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग विशेष का, जो sanskrit शब्द है दोस्तों इसमें प्रयुक्त उपसर्ग क्या है? शु है, सुप है, संस है या सम होगा। ठीक है, तो sanskrit शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग विशेष है क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आप लोगों का सम हो जाएगा। ठीक है, sanskrit में क्या हो जाएगा? सम उपसर्ग विशेष हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। पांचवा प्रश्न है, दिया गया है संपरिभ्याम भूषणे इत्येन सूत्रेण किम भवति, कौन से सूत्र का है यह दोस्तों? ठीक है, संपरिभ्याम भूषणे ये जो है किस सूत्र से लिया गया है? तो ये आपके क्या है, सुगाम सुडांगमय सूत्र से लिया गया है। किसके? सुडागमय से सूत्र से लिया गया है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, सुगामय जो आपका सूत्र है सम, संपरिभ्याम भूषणे लिया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, इसको याद कर लीजिएगा, पांचवा प्रश्न है, इसको आप अभ्यास के द्वारा, ठीक है, इसको कंठस्थ कर लें, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। sanskrit शब्द प्रत्यय विशेष का, जो sanskrit शब्द है, sanskrit शब्द में प्रत्यय कौन सा है? सत प्रत्यय है, कत प्रत्यय है, क प्रत्यय है या कित्न प्रत्यय होगा? तो sanskrit शब्द में प्रत्यय विशेष क्या हो जाएगा? तो sanskrit शब्द में प्रत्यय विशेष सही ऑप्शन हो जाएगा आप लोगों का कत प्रत्यय। ठीक है, sanskrit में कौन सा प्रत्यय है? तो आपका कत प्रत्यय हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। पांचवा देख लिया था हमने, छठवां प्रश्न देखेंगे यहाँ पर। छठवां प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, sanskrit शब्दे प्रत्यय विशेष है का वर्ते, तो आपने पढ़ लिया दिया कत प्रत्यय होता है। ठीक है, चलिए आप सातवां प्रश्न देखेंगे क्या कह रहा है आप लोगों का। sanskrit व्याकरणस्य प्रतिनिधि ग्रंथ है का, जो sanskrit व्याकरण की प्रतिनिधि ग्रंथ कौन सी है? रुद्रष्ट्राई, लघु सिद्धांत कौमुदी, शब्दानुशासन, को अपि नस्ति, यानी इनमें से कोई नहीं। तो sanskrit व्याकरण की जो प्रतिनिधि ग्रंथ होता है दोस्तों वह आपके शब्दानुशासन होता है। क्या हो जाएगा? sanskrit व्याकरण की प्रतिनिधि जो ग्रंथ है वह है शब्दानुशासन, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। भाषाई वैशिष्ट्यम नस्ति, भाषा में वैशिष्ट्यम नहीं है। भाषा या ऐच्छिक प्रयोग है, वाचिक प्रतीकई व्यवस्था, यादृच्छिक ध्वनि प्रतीक व्यवस्था, तात्पर्यार्थ रहित व्यवस्था। यानी भाषा में जो वैशिष्ट्यम नस्ति, तो भाषा में वैशिष्ट्यम नस्ति क्या नहीं है दोस्तों? तो वह आपको होता है तात्पर्य रहित व्यवस्था आपका नहीं होता है। वहाँ की भाषा ऐच्छिक प्रयोग होता है, वाचिक प्रतीक व्यवस्था होती है और यादृच्छिक ध्वनि प्रतीक व्यवस्था, ये तीनों होते हैं। लेकिन भाषा में वैशिष्ट्य जो है तात्पर्य रहित व्यवस्था नहीं होती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है, नौवां प्रश्न देखेंगे। भाषा शिक्षणस्य माध्यम विशेष अस्ति, भाषा शिक्षण के माध्यम विशेष कौन सा होता है? तो भाषा शिक्षण की माध्यम विशेष यहाँ पे क्या हो जाएगा? औपचारिक शिक्षण, आपका आकाश भाषित है, यज्ञ व्यवस्था, को अपि नस्ति, या इनमें से कोई नहीं। तो भाषा शिक्षण की जो माध्यम विशेष हो जाएगा, भाषा शिक्षण की माध्यम विशेष वह क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन आप लोगों का औपचारिक शिक्षण हो जाएगा। ठीक है, भाषा शिक्षण की माध्यम विशेष औपचारिक शिक्षण हो जाएगा।
अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। शिक्षण शब्द निष्पत्तौ है का है प्रत्यय। जो शिक्षण शब्द है यह शिक्षण शब्द जो है किस प्रत्यय से बना हुआ है, इस शब्द का निष्पत्ति जो है किस प्रत्यय से हुई है, यानी शिक्षण शब्द में प्रत्यय क्या होगा, लेप प्रत्यय होगा, लिट प्रत्यय होगा, किप प्रत्यय होगा या अड़ प्रत्यय होगा। तो बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करते रहेंगे, आपका अपना परिवार है। शिक्षण शब्द निष्पत्तौ का प्रत्यय, तो यहाँ पे आपका लुट प्रत्यय हो जाएगा। शिक्षण शब्द में यहाँ पे प्रत्यय क्या है, तो आपका लुट प्रत्यय है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। भाषा शिक्षणे प्रामुख्येन कति घटकाय भवन्ति। भाषा शिक्षण के प्रमुख रूप से कितने घटक हैं? दो घटक हैं, चार घटक हैं, तीन घटक हैं या छह घटक हैं। तो भाषा शिक्षण के प्रमुख कितने घटक हैं, सभी लोग फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे इसका आंसर। इसका आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, आप लोगों के लिए होमवर्क है, चाहे कहीं, कहीं से भी खोज करें, इसका आंसर आप लोगों को बताना है कि भाषा शिक्षण के प्रमुख रूप से कितने घटक होते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया, प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। नाट्य शिक्षक से प्रमुख उद्देश्य यानी संति। जो नाटक शिक्षक है, ठीक है, नाटक शिक्षण में प्रमुख उद्देश्य कौन सा होता है, ठीक है, विनोद जन्म होता है, विश्रांत जन्म होता है, हितोपदेश जन्म होता है या ये सभी होते हैं। तो नाटक शिक्षण में जो प्रमुख उद्देश्य होता है वह क्या हो जाएगा, ये सभी हो जाएंगे, सर्वे हो जाएगा दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। नाटके अभिनय कति स्यात्। जो नाटक का अभिनय होता है उसे क्या बोला जाता है। दोस्तों नाटक का एक प्रमुख तत्व आपका अभिनय होता है और नाटक में अभिनय जो है कितने कितने प्रकार के हैं यहाँ पे, तो नाटक में जो अभिनय होते हैं प्रमुख तौर पर चार प्रकार के होते हैं, चत्वारि है, ठीक है। नाटक में जो तत्व महत्वपूर्ण तत्व आपका अभिनय होता है और ये आपके चार प्रकार के होते हैं अभिनय, आंगिक, वाचिक, आहार और सात्विक, ये चार प्रकार के आपके अभिनय होते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। नाट्य शिक्षा से प्रमुख उद्देश्य यानी संति, तो ये प्रश्न हो चुका है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे। सर्वोत्कृष्ट नाट्य विधि सात। दोस्तों नाट्य विधि में सर्वोत्कृष्ट विधि किसे बोला जाता है? सर्व सर्वोत्कृष्ट नहीं, सर्व उत्कृष्ट, सबसे उत्कृष्ट जो है नाट्य विधि बोली जाएगी। तुलना को, कक्षा अभिनय विधि को, रंगमंच अभिनय को या व्याख्या को बोली जाएगी। स, तो सर्वोत्कृष्ट नाट्य विधि बोली जाएगी, किसको बोली जाएगी? सभी लोग फटाफट यहाँ पे कमेंट करेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसको दोस्तों? कला अभिनय विधि, कक्षा अभिनय विधि। क्या है? सर्वोत्कृष्ट नाट्य विधि किसे बोला जाता है? कक्षा अभिनय विधि को बोला जाता है। बी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। श्यामपट्ट कौशलानि प्रमुखानि घटकानि सन्ति। श्यामपट्ट कौशल का प्रमुख घटक कौन सा है?
श्यामपट्ट कार्यस्य उपयुक्तता, लेखस्य स्पष्टता, श्यामपट्ट कार्यस्य स्वच्छता या ये सभी। तो श्यामपट्ट कौशल में प्रमुख जो घटक होते हैं दोस्तों वह आपके श्यामपट्ट कार्य उपयुक्तता भी होती है, लेखन स्पष्टता भी होती है, श्यामपट्ट कार्य स्वच्छता भी होता है, यानी ये सभी हो जाएंगे, सर्वे हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों ये रहे शिक्षण शास्त्र के महत्वपूर्ण लाजवाब प्रश्न। अब बारी आती है आपके अपठित गद्यांश और पद्यांश से, जहां प्रश्न आपके भर भर के आते हैं। और यहाँ पे अगर भाषा में आपने कंठस्थ कर लिया सभी प्रश्न तो आप लोग समझ सकते हैं सिलेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इजली हो जाता है और आसान हो जाता है। चलिए देख लेते हैं आपका एक अपठित गद्यांश देख लेंगे जो शिक्षक भर्ती में पूछा गया गद्यांश है, आपके एग्जाम की वजह से संभावित भी है। कस्मिंश्चित् नगरे चंद्रो नाम भूपति प्रतिवसति स्म, तस्य पुत्राय वानर क्रीडताय वानरयूथं नित्यमेव विविधैः भोज्य पदार्थैः पुष्ट नयन्ति स्म। तस्मिन् राजगृहे बालवाहन योग्यं मेषयूथ आसीत्। तेषां मेषाणां मध्ये एकौ एको मेषैः जिह्वालोपताय अन्यं मांसं प्रविश्य यत् पश्यति तद् भक्ष्यति। ये आपका है अपठित गद्यांश। अब इस गद्यांश से हम प्रश्न लेंगे। पहला प्रश्न देख लेते हैं इस गद्यांश से, अपठित गद्यांश का है कि प्रस्तुत गद्यांश में भूपति समासो वर्तते, यानी जो भूपति शब्द आया है इस भूपति शब्द में कौन सा समास होगा? अव्ययीभाव होगा, तत्पुरुष हो जाएगा, द्वंद्व समास हो जाएगा या बहुव्रीहि समास हो जाएगा। तो भूपति में कौन सा हो जाएगा आपका? तत्पुरुष समास हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। प्रतिवसत इसम इत्यत्र उपसर्ग है श्याम। देखिए प्रतिवसित में क्या उपसर्ग हो जाएगा, तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न आपके लिए, सभी लोग बता सकते हैं कि प्रति यहाँ पे आपका उपसर्ग हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तस्य पुत्राय इत्यत्र तस्य सर्वनाम कस्मै प्रयुक्तम। जो तस्य पुत्राय है, जो इसमें तस्य है, यह सर्वनाम प्रयुक्तम किस सर, ये सर्वनाम प्रयुक्त किया गया है, किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? पुत्राय के लिए, भूपतई के लिए, नगराय के लिए और या वानराय के लिए। तो आप लिखेंगे तस् के बाद पुत्राय लिखा हुआ था, किसके लिए प्रयुक्त किया गया है? ये आपका तस, तस् जो सर्वनाम है ये पुत्राय के लिए किया गया है, पुत्र के लिए किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। भोज्यम पदे प्रत्ययं वर्ते, भोज्यम पद में प्रत्यय होगा, ठीक है, सभी लोग कमेंट करेंगे भोज्यम पद में प्रत्यय होगा। भोज धातु है यहाँ पे, तो कौन सा न्यत प्रत्यय हो जाएगा, भोज धातु धन्यत बराबर भोज्यम हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे। मेष यूथम पदे समासो वर्ते, मेष यूथम जो पद है इस पद में क्या समास होगा? तो सभी लोग जानते हैं मेष यूथम पद में आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ये सभी नोट्स पीडीएफ फाइल पाना चाहते हैं टेलीग्राम में जरूर सर्च करें Jaiswal Coaching Center.
अगला प्रश्न देखेंगे, आसीत क्रिया प्रदस्य लकारो वर्ते। जो आसीत यह क्रियापद है ये इसमें कौन सा लकार होगा? लट लकार, लंग लकार, लिंग लकार या लंग लकार। ठीक है, आसीत मतलब थे, यानी भूतकाल की बात कर रहा है, तो भूतकाल यानी क्या हो जाएगा? लंग लकार हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है और प्रश्न क्या पूछा जा रहा है सभी लोग यहाँ पे कमेंट के माध्यम से बताएंगे। प्रश्न अगला देख लेते हैं क्या दिया गया है। पुष्पाणि जिघ्रन शह गच्छति अत्र रेखांकित पदे प्रत्यय स्यात्। तो जिघ्रन में कौन सा प्रत्यय होगा? तो सभी लोग जाते हैं जिघ्रन में आपका सत प्रत्यय हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। राजा प्राजभ्य धन दानम दातुम दानशाला है अकार्यत। अब मान लीजिए यह गद्यांश में आया हुआ है, ठीक है, ये गद्यांश की लाइन है और एक पद में पूछ जाएगा कि दातुम में आपका बताइए प्रत्यय कौन सा होगा। तो दातुम में सभी लोग जानते हैं तुमुन प्रत्यय हो जाएगा, दातुम, ठीक है, दातुम में कौन सा प्रत्यय होगा? तुमुन प्रत्यय हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, लुट प्रत्यय पदम शात। लुट प्रत्यय में कौन सा पद बोलेंगे? पाचकय में, कर्ता में, पक्वई में या नयनम में? तो लुट प्रत्यक्ष पदम सात किसे बोलेंगे, कौन से पद को? तो नयनम को बोलेंगे। फोर्थ ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, छिन्न पदे प्रत्यम प्रयुक्तम। छिन्न पद में कौन सा प्रत्यय होगा, कौन सा प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? तो छिन्नम में कथ प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, विपन्नो मति जातैः इत्यत्र रेखांकित पदे प्रत्ययम अस्ति। यानी दोस्तों विपन्नों में इस रेखांकित पद में कौन से प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? सत, कत, कितिन, यत। तो विपन्नों में आपके कत प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, आपको पता है प्रत्यय बहुत ही कठिन होता है पहचानना, उपसर्ग पहचान लेते लेकिन प्रत्यय सबसे कठिन होता है। तो सिलेक्शन पाना है, अधिकतम मार्क्स अटेंड करना है। तैयारी आउट ऑफ वन ट्वेंटी प्लस की चल रही है, क्योंकि मिनिमम आपको आउट ऑफ वन फिफ्टी में वन ट्वेंटी क्रॉस करना पड़ेगा सिलेक्शन के लिए। तो तैयारी को ध्यान में, सिलेक्शन को ध्यान में देकर सभी क्लासेज हो रही हैं। प्रश्न देखते हैं, यत प्रत्यांतस्य रूपम नस्ति। देखिए यत जो प्रत्यय है इसमें कौन सा रूप नहीं होगा। देखिए यत प्रत्यय में चियम हो जाएगा, ध्येयम हो जाएगा, आपका सप्यम हो जाएगा, लेकिन कार्यम रूप जो है यहाँ पर नहीं होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। शिक्षक भर्ती में सिलेक्शन पाना है तो ज्वाइन कर लीजिएगा आज ही। अगला प्रश्न देखेंगे, वयम तत्वा वेशाम मधुकर हताश हताशत्वम खलुम करती। अत्र का छंद है, इसमें किस छंद का प्रयोग किया गया है? तो सभी लोग जानते हैं शिखरणी, और ये हमें कंठस्थ करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, क्योंकि ये यहाँ पर लॉजिकल आपको नहीं पता चलेगा, यहाँ कोई एग्जाम्पल नहीं होता है। ठीक है, तो वयम तत्वा तत्वान्वेष वेशाम मधुकर हताशत्वम खलु कृति, ये आपका शिखरणी छंद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, जगत शब्दस्य खष्ट यकय वचनम स्यात्। जो जगत पद है इसमें खष्ट एक वचन बताना है, खष्टई एक वचनम स्यात्। खष्ट एक वचन बताना है, सभी लोग कमेंट करेंगे। तो जगत शब्द का खष्ट एक वचन क्या हो जाएगा? जगत हो जाएगा। ठीक है, जिसे रामय होता है उसी प्रकार जगत हो जाएगा, जगत। पा धातु लट लकारस्य प्रथम पुरुष बहुवचनम। पा धातु के लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में कौन सा होगा? तो सभी लोग जानते हैं पाश्चंती हो जाएगा। पा धातु के लट लकार प्रथम पुरुष में बहुवचन जो होगा वह पाश्चंती हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम पुरुषाम योभ्यौदीरते इत्यत्र को छंद है। इसमें कौन से छंद का प्रयोग किया गया है या इसमें कौन सा छंद होगा? तो यहाँ पे अनुष्टुप हो जाएगा। क्या है? कत्वा धर्मपदा वाचम अगर ये आ जाए तो अनुष्टुप छंद हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, नाम हम गुरुम इत्यत्र रेखांकित पदे संधि सात। अब जो नाम हम लिखा है इसमें कौन सा संधि होगा? दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि। तो नाम हम में आपका यण स्वर संधि हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, विस्मयो ना ही कर्तव्यो। अब कर्तव्यों में कौन सा प्रत्यय का प्रयोग किया गया है? अब कोई भी अपठित गद्यांश पद्यांश से एक लाइन ले ली जाएगी और उसमें पूछ लिया जाएगा इसका प्रत्यय बताइए, इसका उपसर्ग बताइए, तो कर्तव्य का जो प्रत्यय होगा इसमें तव्यत प्रत्यय हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये रहे आज की क्लास के महत्वपूर्ण प्रश्न। आप लोगों को कैसे लगे हमें प्लीज़ कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। सभी क्लासेस आपके एग्जाम पैटर्न पर चल रही है और जितने भी भाई बहन, शिक्षक बंधु, गृहिणी सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं, सदस्यता हासिल कर ली है, इस परिवार का हिस्सा बन चुके हैं, तो सभी को दिल से अभिनंदन है, स्वागत करते हैं, दिल से thanks करता हूं दोस्तों। ऐसे ही प्यार और स्नेह बनाए रखें, लाइक शेयर सपोर्ट करते रहें। और एक बार यही कहूँगा अंत में, प्लेलिस्ट एक बार ज़रूर चेक करें, सभी क्लासेस आपके एग्जाम पैटर्न पर चल रही हैं। सिलेक्शन दूर नहीं, एग्जाम दूर नहीं है, तैयारी जोरदार होनी चाहिए तभी सिलेक्शन मिलेगा दोस्तों, क्योंकि कंपटीशन बहुत ही हाई है। तो बस दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पर। धन्यवाद सभी।